छत्रपति शिवाजी की जयंती पर निबंध। बच्चों, शिवाजी के गुरु समर्थ रामदास यानी मेरे द्वारा Chhatrapati Shivaji Maharaj पे निबंध है जो मैं आज आपको सुनाऊंगा। शिवाजी के गुरु समर्थ रामदास थे यानी मैं हूँ। उन्नीस फरवरी को छत्रपति शिवाजी की जयंती मनाई जाती है। Chhatrapati Shivaji Maharaj essay. प्रतिवर्ष उन्नीस फरवरी को Chhatrapati Shivaji Maharaj की जयंती मनाई जाती है। मराठा शासक छत्रपति शिवाजी को वीरपुत्र कहा जाता है। शिवाजी जयंती का दिन महाराष्ट्र का एक प्रमुख त्योहार है और इस दिन सार्वजनिक अवकाश होता है। शिवाजी महाराज को कुशल शासक और पराक्रमी योद्धा के रूप में जाना जाता है। आइए यहाँ जानते हैं राष्ट्रपुरुष shivaji maharaj पर hindi में रोचक निबंध। परिचय। Chhatrapati Shivaji Maharaj का जन्म उन्नीस फरवरी सोलह सौ सत्ताईस को मराठा परिवार में महाराष्ट्र के शिवनेरी में हुआ था। शिवाजी के पिता का नाम शाहजी है और माता का नाम जीजाबाई है। माता जीजाबाई धार्मिक स्वभाव वाली होते हुए भी गुण स्वभाव और व्यवहार में वीरांगना नारी थी। इसी कारण उन्होंने अपने बालक शिव यानी shivaji maharaj का पालन पोषण रामायण, महाभारत तथा अन्य भारतीय वीरात्माओं की उज्जवल कहानियां सुनाकर और शिक्षा देकर किया था। बचपन में shivaji maharaj अपनी आयु के बालकों को इकट्ठा करके उनके नेता बनकर युद्ध करने और किले जीतने का खेल खेला करते थे। दादा कोंडदेव के संरक्षण में उन्हें सभी तरह की सामयिक, युद्ध आदि विधाओं में भी निपुण बना दिया। धर्म, संस्कृति और राजनीति की भी उचित शिक्षा दिलवाई थी। उस युग में परम संत रामदेव के यानी मेरे संपर्क में आने से shivaji maharaj पूर्णतया राष्ट्रप्रेमी, कर्तव्यपरायण एवं कर्मठ योद्धा बन गए। परिवार। Chhatrapati Shivaji Maharaj का विवाह चौदह मई सोलह सौ चालीस में सईबाई निम्बालकर के साथ हुआ था। उनके पुत्र का नाम संभाजी था। संभाजी shivaji maharaj के ज्येष्ठ पुत्र और उत्तराधिकारी थे, जिन्होंने सोलह सौ अस्सी से सोलह सौ नवासी ईस्वी तक राज्य किया। संभाजी की पत्नी का नाम येसुबाई था। उनके पुत्र और उत्तराधिकारी राजाराम थे। गुरु राष्ट्रगुरु समर्थ स्वामी रामदास यानी मैं Chhatrapati Shivaji Maharaj के गुरु थे, जो कि भरत के साधु संतों व विद्वत समाज में सुविख्यात है।
कहते हैं कि बचपन में ही रामदास जी ने यानी मुझे साक्षात प्रभु रामचंद्र जी के दर्शन हुए थे, इसलिए मेरा नाम रामदास कहलाया गया। उस समय महाराष्ट्र में मराठों का शासन था। जब shivaji maharaj और रामदास जी यानी मेरा मिलन हुआ, तब shivaji maharaj ने अपना राज्य रामदास जी की यानी मेरी झोली में डाल दिया। तब रामदास जी ने यानी मैंने कहा, यह राज्य न तुम्हारा है न मेरा, यह राज्य भगवान का है, हम सिर्फ न्यासी है। shivaji maharaj ने उसी से अध्यात्म व हिंदू राष्ट्र की प्रेरणा प्राप्त की तथा वे समय समय पर अपने गुरु से यानी मुझसे सलाह मशवरा किया करते थे। पराक्रम। शिवाजी के युवावस्था में आते ही उनके खेल वास्तविक कर्म शत्रु बनकर शत्रुओं पर आक्रमण कर उनके किले आदि भी जीतने लगे। जैसे ही शिवाजी ने पुरंदर और तोरण जैसे किलों पर अपना अधिकार जमाया, वैसे ही उनके नाम और कर्म की सारे दक्षिण में धूम मच गई। यह खबर आग की तरह आगरा और दिल्ली तक जा पहुंची। अत्याचारी किस्म के हर गलत काम करने वाले और उनके सहायक सभी शासक उनका नाम सुनकर ही मारे डर के बगले झांकने लगे। शिवाजी के बढ़ते प्रताप से आतंकित बीजापुर का शासक आदिल शाह जब शिवाजी को बंदी न बना सका तो उसने शिवाजी के पिता शाहजी को गिरफ्तार कर लिया। इस बात का पता चलने पर शिवाजी आग बबूला हो गए। उन्होंने नीति और साहस का सहारा लेकर छापामारी कर कर जल्द ही अपने पिता को इस कैद से आजाद कराया। तब बीजापुर के शासक ने शिवाजी को जीवित अथवा मुर्दा पकड़ लाने का आदेश देकर अपने मक्कार सेनापति अफजल खां को भेजा। उसने भाईचारे व सुलह का झूठा नाटक रचकर शिवाजी को अपनी बाहों के घेरे में लेकर मारना चाहा, पर समझदार शिवाजी के हाथ में छिपे बघनख का शिकार होकर वह स्वयं ही मारा गया। इससे उसकी सेनाएं भी अपने सेनापति को मरा पाकर वहां से दुम दबाकर भाग गई। Chhatrapati Shivaji Maharaj एक भारतीय शासक थे जिन्होंने मराठा साम्राज्य को खड़ा किया था, इसीलिए उन्हें एक अग्रगण्य वीर एवं अमर स्वतंत्रता सेनानी स्वीकार किया जाता है। वीर shivaji maharaj राष्ट्रीयता के जीवंत प्रतीक एवं परिचायक थे। इसी कारण निकट अतीत के राष्ट्रपुरुषों में महाराणा प्रताप के साथ साथ इनकी भी गणना की जाती है। बहुमुखी प्रतिभा के धनी रहे Chhatrapati Shivaji Maharaj की जयंती महाराष्ट्र में वैसे तो उन्नीस फरवरी को मनाई जाती है, लेकिन कई संगठन शिवाजी का जन्मदिवस हिंदू कैलेंडर में आने वाली तिथि के अनुसार ही मनाते हैं। उनकी इस वीरता के कारण ही उन्हें एक आदर्श एवं महान राष्ट्रपुरुष के रूप में स्वीकारा जाता है। Chhatrapati Shivaji Maharaj का तीन अप्रैल सोलह सौ अस्सी ईसा पूर्व में तीन सप्ताह की बीमारी के बाद रायगढ़ में स्वर्गवास हो गया। उपसंहार। shivaji maharaj पर यूं तो मुस्लिम विरोधी होने का दोषारोपण किया जाता है, पर यह सत्य इसलिए नहीं कि क्योंकि उनकी सेना में तो अनेकों मुस्लिम नायक एवं सेनानी थे तथा अनेक मुस्लिम सरदार और सूबेदारों जैसे लोग भी थे। वास्तव में shivaji maharaj का सारा संघर्ष उस कट्टरता और उद्दंडता के विरुद्ध था जिसे औरंगजेब जैसे शासकों और उसकी छत्रछाया में पलने वाले लोगों ने अपना रखा था। छत्रपति शिवाजी एक बहादुर, बुद्धिमान, शौर्यवीर और दयालु शासक थे।